बस थोड़ी सी कोका कोला बची हुई थी, फ्रिज में रखी थी, इतना ही एक गिलास ठंडी तो मैंने ये कोका कोला पी थी। फ्रेंच फ्राइज़ खाने के बाद ये देखो मैंने अपने लिए चिली वाली नूडल्स बनाई थी। ये मैगी का एक नया फ्लेवर है जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है। और दोबारा अब तो ख़त्म हो गया ये वाला पैकेट, ये वो वाली है, ये मैगी चिली गार्लिक वाला कुछ है फ्लेवर, लाऊँगी दोबारा, अब ख़त्म हो गई है नूडल्स। तो उसके बाद ये देखो मैं कपड़े धोने लग गई थी क्योंकि कम से कम दस दिन के कपड़े इकट्ठे हो गए थे मेरे। तो मैंने कहा मशीन लगा लेती हूँ, मशीन में फ़टाफट धुल जाएँगे। तो बस मशीन में पानी भरा पाइप से और पूरा उसके बाद फिर मैंने सर्फ़ ऐड कर दिया था। सर्फ़ ऐड करने के बाद मैंने सारे कपड़े ना मशीन में लगा लगा के बारी बारी से बीच में एक आधी बार पानी चेंज किया करके धो दिए, फिर पानी में से निकाल के यहाँ साथ में जो मशीन है ना इसी में ही ड्रायर है। तो फिर पता है क्या होता है कि जब आप ना इस तरीके के गैजेट्स ख़रीद लेते हो ना तो आप नहीं भी चाहते लेकिन फिर आप ना यूज़ करने लग ही जाते हो। पहले मुझे वॉशिंग मशीन यूज़ करनी नहीं आती थी, फिर आप लोगों ने भी थोड़ा बहुत मुझे कमेंट में समझाया, निधि ऐसे होता है वैसे होता है, इसमें टाइमर लगाना पड़ता है। तो मैंने देखो चीज़ थी मेरे पास तो मैं धीरे धीरे अपने आप सीख गई। अब तो मैं इसे अपने आप चला लेती हूँ, मशीन मुझे मुश्किल नहीं लगती। ये सेमी ऑटोमेटिक है, इसमें ना कपड़े क्या है ना एक बार जब जैसे मतलब एक बार मशीन लगाने के बाद ना फिर निकाल के उसको अच्छे से पानी में से दो तीन बार जैसे टब में धो लिए। उसके बाद ड्रायर का तो मेरे को इतना अच्छा लगता है ना इसका फ़ीचर, क्योंकि सर्दियों में अब जैसे जैसे ठंडा मौसम हो जाता है ना कपड़े सूखते नहीं हैं, तो ड्रायर कर देती हूँ दो तीन बार ना तो कपड़े बहुत जल्दी सूख जाते हैं, मेरे को ये सुख हो जाता है इसका। अब थोड़ी थोड़ी हल्की सी ना जैसे अब सितंबर आ रहा है, मिड ऑफ सितंबर है, हल्की हल्की ना ठंडा मौसम होने लग गया है। अब अगले महीने से तो अक्टूबर में थोड़ा थोड़ा फिर ठंडा मौसम भी हो जाएगा और अब जैसे रात भी थोड़ी थोड़ी जल्दी होने लग गई है, तो मौसम में चेंज थोड़ा थोड़ा आने लग गया है। मेरे को तो ऐसा है कि मैं तो अपना वो सिलेंडर साथ वाले घर में मेरा रखा हुआ है भरा हुआ, वो यहाँ लगा के गैस गीज़र में लगाऊँगी, क्योंकि अभी सुबह सुबह विहान को नहलाना होता है स्कूल जाते हुए। तो जब मैं सुबह नहलाती हूँ ना तो अब ठंडा पानी आता है उस टाइम तो बिल्कुल ही। तो वही है ना, फिर गैस पे गर्म करने से बढ़िया गैस गीज़र स्टार्ट कर देती हूँ। उसमें थोड़ा सा जैसे बहुत ज़्यादा गर्म पानी नहीं चाहिए नहाने के लिए, लेकिन थोड़ा सा गुनगुना पानी चाहिए होता है। मेरे को भी लगता है कि थोड़ा गुनगुना पानी में ना मेरा मन करता है गर्म पानी में नहाने का, क्योंकि बॉडी पेन होता है कई बार। हाथ पैर दुखने लग जाते हैं और फिर जब आप थोड़े से न्याया जो गर्म सा पानी होता है ना, गुनगुने पानी में नहाते हो ना तो आपका बॉडी पेन भी ठीक हो जाता है, आपका शरीर का दर्द होता है, वो भी कम हो जाता है। तो इसीलिए ना मैं सोच रही हूँ गीज़र यहाँ इस साइड लगवा लूँ, उसके बाद ये देखिए, ये मेरी दिल्ली जाने से पहले का वीडियो था। बस एडिट करके आज मैं शेयर कर रही हूँ। एक बार तो मैंने सोचा मैं लाइव आ जाती हूँ, क्योंकि मेरे को ना क्या है, अभी विहान को लेके डॉक्टर के भी जाना है, दवाई वगैरह दिलवाऊँगी। मौसम भी थोड़ा ऐसा ख़राब सा हो रहा है, बारिश आने का मौसम हो रखा है, बट अभी विहान सो रहा है, क्योंकि कल इसने दिल्ली गया था ना विहान तो सुबह पाँच बजे से लेके रात के बारह बजे तक विहान ने इतनी ट्रैवलिंग की ना मतलब मैंने वैसे तो विहान को अपनी गोदी में ही रखा, बट हिम्मत तो है ना बच्चे की, देखो दिल्ली जाना आना, सफ़र तय किया तो इसीलिए मैंने आज विहान फिर सो गया था ना रात को तो मैंने अभी तक जगाया ही नहीं विहान को आज। मैंने कहा नहीं आज इसको सोने देते हैं तो करीबन दस बज रहे हैं, अभी भी विहान सो रहा है, बीच में बस दवाई देने के लिए उठाया था, सोने देती हूँ अभी एक घंटा और, फिर मैं ग्यारह बजे से लेके जाऊँगी विहान को एक बार हॉस्पिटल, तब मैं जगाऊँगी, तब तक विहान की नींद भी अच्छे से पूरी हो जाएगी तो वो भी ज़रूरी है बच्चे के लिए। तो बस अभी दो तीन पैकेट दूध के लेकर आई थी दुकान से जाके, दूध ले आई थी, साथ में वो ले आई थी दलिया वगैरह कुछ बच्चे के लिए, कि मैंने कहा थोड़ा सा लाइट खाना बनाऊंगी बच्चे के लिए, सूप वगैरह लिक्विड चीज़ें ही खाएगा आज विहान, तो कुछ सूप खरीद लूँगी या सूप देखती हूँ, कुछ सूप वगैरह बच्चे को पिला दिया लिक्विड में जितना हो सके। बाकी पानी मैं विहान को खूब पिला रही हूँ, हर थोड़ी थोड़ी देर बाद पानी पिला रही हूँ, क्योंकि पानी से भी होता है। और मैंने आज ना मेरे जैसे विहान के ना वहाँ से फ़ोन भी आया था स्कूल से, तो वो पूछ रहे थे कि विहान नहीं आ रहा, क्योंकि विहान फ्राइडे को भी नहीं गया था स्कूल और मंडे को भी नहीं, बाकी दिन तो गया था, मतलब थर्सडे तक गया था। फ्राइडे को मैंने छुट्टी मैंने ही करवाई थी क्योंकि विहान की तबीयत ठीक नहीं थी। सैटरडे संडे विहान की छुट्टी थी ही क्योंकि स्कूल ऑफ होता है। अब मंडे को ना मेरा मैं दिल्ली चली गई तो विहान की छुट्टी करवानी पड़ी। और फिर अब ट्यूसडे को आज क्या हुआ कि विहान की तबीयत वैसे ही थोड़ी सी ढीली थी तो मैंने आज भी छुट्टी करवा ली। तो मैडम भी बोल रहे थे, स्कूल वाले जो मैम है, कह रहे थे बच्चों में इस टाइम वायरल फैल रखा है, कई बच्चे हैं जिनके ऐसे ही बुखार जुकाम फीवर ये सब आ रहा है बच्चों में इन दिनों। तो मैंने कहा वही है ना, फिर मैं दवाई तो ले आऊँगी आज जाके। और बाकी एक चीज़ और मैं बताती हूँ, किसी ने बोला था ना कि विहान की ना पक्का कोई ना कोई प्रॉब्लम रहेगी, छाती में दिक्कत रहेगी, ये रहेगी वो रहेगी, इन्फेक्शन रहेगा। तो मैं एक बात बता देती हूँ, मैंने अभी आधार हॉस्पिटल में बच्चे के पच्चीस सौ रुपये के टेस्ट करवाए थे और विहान की छाती पूरी चेक करवाई थी। अभी तो खुल खुल हो रही है विहान को, क्योंकि अभी तो विहान की जुकाम खांसी फीवर है, वायरल हो रखा है जो भी है।
अभी तो है दिक्कत। अभी इससे अभी कुछ टाइम पहले ही ना मैंने पिछले ही महीने विहान के सारे टेस्ट करवाए थे पच्चीस सौ रुपये के और मेरे सारे टेस्ट में डॉक्टर ने को छाती भी मैंने हर बार जब भी मैं कभी डॉक्टर के जाती हूँ ना, इवन हर तीन महीने में विहान के टेस्ट होते हैं तो हर बार जो बच्चों के डॉक्टर है ना विहान की छाती चेक करते हैं और उन्होंने खुद मुझे बोला था कि विहान की छाती साफ़ है, विहान को कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, जब जुकाम वगैरह होता है तब तो बच्चों के हो ही जाता है थोड़ा सा, है ना, चेस्ट इन्फेक्शन। तो यार खुद से कोई डॉक्टर ना बने और खुद से ना फालतू की चीज़ें ना ही बोले तो बेटर है है ना, दूसरों के बच्चों के लिए, क्योंकि अपने ही बच्चे पाल ले वही बहुत बड़ी बात होती है है ना, खुद के बच्चों पे ध्यान दो, है ना, दूसरों के बच्चों पे फालतू की टिप्पणियाँ ना करें। तो यहाँ पे देखो मैंने फिर विहान के लिए मैं खाना बनाने लग रही थी। खाने में मैंने देखो चावल बना दिए थे, यहाँ मैंने थोड़ी सी प्याज टमाटर की चटनी बनाई थी खुद के लिए। तो ये प्याज टमाटर की चटनी में ना मैंने हरी मिर्च ऐड कर दी थी, क्योंकि ये मैंने खुद के लिए ही बनाई थी, क्योंकि ना मैं जैसे विहान के लिए जैसे दाल वगैरह बनाती हूँ ना उसमें मैं मिर्च नहीं ऐड करती, क्योंकि हरी मिर्ची लाल मिर्ची से फिर वो स्पाइसी खाना बच्चा नहीं खा पाता। और ये देखो मैंने फिर दाल बना ली थी, ये देखो इस तरीके से, ये वो है वो वाली मूंग की दाल है, वो साबुत मूंग की दाल है, इसको भिगो के रखना पड़ता है कुछ घंटे पहले। उसके बाद ये देखो ये विहान का खाना हो गया था, दाल चावल खा लिए थे विहान ने अच्छे से। तो चलो मैंने भी खाना खा लिया था अच्छे से और विहान को भी खिला दिया था। तो अभी आ, क्या बोल रही थी मैं, हाँ आज मंगलवार का दिन है, कल मैं आई थी रात को बारह ग्यारह बजे मैं आई थी। हाँ मतलब पहले तो पता चल जाएगा आप लोगों को, मैंने थोड़ा वीडियो शूट किया है वो मैं आप लोगों के साथ आज दिन में शेयर कर दूंगी, तब बता दूंगी। तो मैं आई थी रात को ग्यारह बजे यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद मैंने ग्यारह से बारह एक घंटा लाइव करी थी, विहान सो चुका था, तो विहान रास्ते में भी सोता हुआ ही आया था, दो तीन घंटे मतलब ऐसे सोया था, सफ़र में सुबह भी सोया था। पर उसके बाद फिर देखो लाइव करी थी मैंने, तो मैं आज भी मैं अभी सोच रही थी कि मैं लाइव ही कर लूँ, क्योंकि मेरे को लग नहीं रहा था मैं एडिटिंग कर पाऊँगी वीडियो की, टाइम से भेज पाऊँगी, क्योंकि आज सुबह मैंने उठ के सात बजे उठ के उठी, उठने के बाद मैं नहा ली थी और उस उसके बाद एक प्रमोशन वीडियो शूट करी जिसमें मेरे को पूरे दो घंटे लग गए उसकी एडिटिंग वगैरह में, शूट करने में, पूरा देखना पड़ता है ना पूरा, तो उसमें मेरे को टाइम लग गया था। उसके बाद फिर जैसे ये देखो फिर मैं नहा ली, नहाने के बाद ये देखो मैंने आज ये वाली कुर्ती पहन ली है। ये मैं आजकल ढीले ढाले कपड़े पहन रही हूँ क्योंकि ये एक्सल साइज़ है, देखो ये देखो, और इसके नीचे ब्लू कलर है क्योंकि इसमें नेवी ब्लू कलर है, आप देखोगे ना इस कुर्ती के अंदर, ये देखो तो नेवी ब्लू कलर की जो कुर्ती है इसके साथ मैंने नेवी ब्लू कलर का ये प्लाजो पहना है, बट फिटिंग नहीं है, लेकिन मैं अभी देखती हूँ अगर करवाऊंगी तो करवा लूँगी क्योंकि थोड़ी सी तो ज़रूरत है। पर मैं सोच रही हूँ खुला डुल्ला पहन रही हूँ है ना घर में अभी, तो ज़्यादा कपड़े भी नहीं खरीदूंगी, बट हाँ थोड़े बहुत अभी ख़रीदने की मुझे ज़रूरत पड़ी है क्योंकि वज़न बढ़ गया था। फिर अभी इतने भी नहीं खरीदूंगी क्योंकि मेरा वज़न ऐसा ही रहता है, मेरा कई बार वज़न बढ़ जाता है, कई बार मेरा वज़न घट जाता है।
कांस्टेंट नहीं रहता है। जैसे किसी किसी का मैं सुनती हूँ ना इतने किलो है और इतना ही रहता है। मेरा वज़न देखो चौंसठ किलो से इस time seventy six seventy seven के जी है तो वज़न मेरा बहुत ज़्यादा इस टाइम बढ़ गया है। और कभी फिर मैं हो सकता हूँ बाद में कुछ टाइम बाद मेरा वज़न फिर से सिक्सटी फोर पे आ जाएगा, सिक्सटी फाइव तो मेरा वज़न बहुत फ्लक्चुएट करता है। तो इसीलिए मेरे को हर तरीके के कपड़े अपने लिए लेने पड़ते हैं। अब जैसे एक्सेल साइज़ रखा हुआ है मैंने, फिर पतली हो जाती हूँ तो मैं एक्सेल साइज़ क्या करती हूँ, सोचती हूँ अब मेरे काम का नहीं है, अब तो मैं पतली होगी। और फिर जब मोटी हो जाती हूँ फिर मेरे को फिर एक्सेल साइज़ के कपड़े खरीदने पड़ जाते हैं। तो मेरा यही रहता है। तो फ़िलहाल मैंने इसीलिए, क्योंकि मेरे को आ ही नहीं रहे थे कपड़े, मेरे पास ऐसा नहीं है कपड़े नहीं थे, अब वो फंस गए तो मैं क्या करती। तो अभी बस विहान को उठाऊँगी, उठा के फिर मैं हॉस्पिटल की तरफ़ जाऊँगी। और आप लोगों को मेरी आईब्रोज़ के लिए मेरे कमेंट्स आने लग रहे हैं, तो मैं आपको बताऊँ तीन महीने से मैंने आईब्रोज़ नहीं बनवाई है। और मेरी आईब्रोज़ का पता है क्या है कि अगर मैं नहीं बनाती, शेप अच्छी नहीं है, नेचुरल शेप अच्छी नहीं है मेरी आईब्रोज़ की। और जब मैं इन आईब्रोज़ को बनवा लेती हूँ ना पार्लर जाके, क्योंकि उसके बाद ठीक लगता है, उसके बाद आप लोगों के भी कमेंट्स आते हैं, लेकिन मेरी गलती है देखो मैं कि मुझे समय ही नहीं मिल पाता है पार्लर जाके आईब्रोज़ बनवाने का, ये या ये लगा लो बस मेरे से टाइम ही नहीं मिलता। अदरवाइज ना मेरे मेरे को खुद को पता है कि ना मेरी शेप, जैसे आईब्रो पार्लर वाली अच्छे से थ्रेडिंग से शेप बना देती है ना जब मेरी आईब्रोज़ की, उसके बाद दिक्कत नहीं आती। इस टाइम पता है क्या हो रहा है, क्योंकि मेरी एक आईब्रोज थोड़ी पतली है और एक थोड़ी मोटी है, मतलब हेयरी है, एक थोड़ी कम हेयरी है, तो जो ज़्यादा हेयरी है ना उसके एक्स्ट्रा हेयर जो है ना पार्लर वाली थ्रेडिंग से निकाल देती हैं, तो ठीक लगता है एकदम। तो वही है ना, मैं कई दिन नहीं हो गई, मेरे को तीन महीने हो गए हैं। मैं सोचती रहती हूँ मैं जाऊँगी जाऊँगी, बट समय की वो हो जाती है, क्योंकि मैं यहाँ नहीं बनवाती हूँ, मतलब आसपास मैं मार्केट में ही जाके बाजार में ही बनवा के आती हूँ आईब्रोज, मुझे वहाँ की अच्छी लगती हैं, वहीं की। कईयों का हो जाता है ना कि यहाँ से ही बनवानी है, तो वो चीज़ है। तो वहाँ फिर स्पेशल जाने के लिए टाइम निकालना बड़ा थोड़ा मुश्किल हो जाता है। फिर बच्चे के साथ सोचती रहती हूँ जाऊँगी, आज जाऊँगी, कल जाऊँगी, बस यही हिसाब रहता है। बाकी इस कुर्ती की ना बाजुएं हैं, लेकिन ये ना अलग अटैच मतलब लगी हुई नहीं आई। मैं आपको दिखाऊँ, इसमें मैंने निकाली है, मतलब इसके अंदर आई, आई थी बाजू, मैंने निकाल के आज रख दी है। टाइम लगेगा तो बनवा लूँगी, अदरवाइज ये देखो ये वैसे ये कर रखा है इन्होंने, ऐसे भी ऐसे भी ठीक है, मुझे तो अभी ऐसे ही अच्छा लग रहा है स्लीवलेस। कुछ टाइम स्लीवलेस पहन लूँगी, बाद में लगेगा जैसे आगे सर्दियाँ आ जाएंगी तो मैं इसकी बाजू लगवा लूँगी, ऐसे कर लूँगी, है ना जी। तो बाकी मेरी भी नींद पूरी हो गई, रात को मैं करीबन साढ़े बारह बजे तक सो गई थी और सुबह उठी हूँ सात घंटे, मतलब छः साढ़े छः घंटे तो मैं भी ढंग से सो गई थी, नींद आ गई थी मुझे। उसके बाद फिर बालों में कंघी कर ली सुबह सुबह मैंने। तो बस अभी खाने पीने की तैयारियां चल रही हैं। <laughs> मैंने सुबह सुबह मूसली खा ली, दूध में गर्म करके, दूध गर्म कर रखा है मैंने। सोच रही हूँ दलिया बना लूँगी, थोड़ा बनाऊँगी क्योंकि पता नहीं ना अभी विहान लिक्विड फूड खाएगा जैसे भी खाएगा। बाकी अभी चलो मैं <laughs> वीडियो की एंडिंग करके विहान को जगा के मैं जा रही हूँ अभी हॉस्पिटल दिखाने विहान को, मेरे को भी दिखा के आना है क्योंकि मेरा डॉक्टर ने बोला था मेरा जो दांत का दर्द है ना, जब ये दर्द ना हो ना तब एक बार दिखाना, उनको भी दिखा के आना है। तो मैं सोच रही हूँ वो भी दिखा लूँ दांत के डॉक्टर को, मेरे दोनों काम हो जाएंगे। और चलिए जी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, अपना खूब सारा ध्यान रखिएगा। Bye bye, take care, lots of love.